हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम सीखते हैं कि Windows 7 में हम Hidden Files को कैसे देख सकते हैं। इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलिए चलते हैं उस कंप्यूटर के ऊपर जिसके ऊपर हमने Windows 7 को इंस्टॉल कर रखा है। देखिए मैं उस कंप्यूटर के ऊपर आ गया जिसके ऊपर हमने Windows 7 को इंस्टॉल कर रखा है। यहाँ से मैं विंडोज एक्सप्लोरर को ओपन करने के लिए डायरेक्टली इस फोल्डर आइकन को क्लिक कर सकता हूँ तो मेरा विंडोज एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा, या फिर यहाँ से इस कंप्यूटर आइकन को डबल क्लिक कर सकता हूँ, या फिर स्टार्ट बटन को क्लिक करके यहाँ से कंप्यूटर पे क्लिक कर सकता हूँ। ऐसा करते ही देखिए विंडोज एक्सप्लोरर मेरे सामने आ जाएगा। मेरे इस कंप्यूटर के ऊपर कुछ Hidden Folders हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं सी ड्राइव को डबल क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको कुछ Folders दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वो Folders आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं जो हिडन फॉर्म में है, यानी कि जिनका हिडन एट्रीब्यूट इस समय सेट है। इसी तरीके से मैं आपको कंप्यूटर पे क्लिक करके ई वॉल्यूम पे लेके जाता हूँ। यहाँ पे भी देखिए आपको कोई फोल्डर दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन यहाँ पे एक फोल्डर है जो कि हिडन फॉर्म में है। अब अगर आप ये Folders को देखना चाहते हैं तो आप विंडोज एक्सप्लोरर में ऑर्गेनाइज पे क्लिक करें और यहाँ से Folders एंड सर्च ऑप्शंस पे क्लिक करें। इसके बाद फोल्डर ऑप्शंस में आप व्यू टैब पे क्लिक करें और यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स में Hidden Files and Folders में आप show hidden files and folder radio button को सिलेक्ट करें। ओके बटन पे क्लिक करें और ऐसा करने के बाद हम सी ड्राइव को डबल क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे एक नया फोल्डर आपको दिखाई दे रहा है जो कि यहाँ पहले भी था लेकिन ये हिडन फॉर्म में था। ये हिडन फॉर्म में था। इसे रिप्रेजेंट करने के लिए विंडोज ने देखिए इसका आइकन थोड़ा सा लाइट शेड में रखा हुआ है। अगर हम इसको कंपेयर करें दूसरे फोल्डर से जो कि हिडन फॉर्म में नहीं है। इसी तरीके से कंप्यूटर पर क्लिक करके मैं ई वॉल्यूम को डबल क्लिक करता हूं तो यहाँ भी देखिए एक फोल्डर आपको दिखाई देने लग गया है जो कि एक्चुअल में हिडन फॉर्म में था। अगर आप चाहते हैं कि ये Hidden Folders दोबारा से किसी को ना दिखें, हाइड हो जाएं, तो उसके लिए आप अगेन ऑर्गेनाइज पे क्लिक कीजिए, यहाँ से फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए, फोल्डर ऑप्शंस में व्यू टैब को क्लिक कीजिए और यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स में Hidden Files and Folders में don't show hidden files and folder radio button को सिलेक्ट करें। ओके बटन को क्लिक करें तो ऐसा करते ही देखिए यहाँ पे जो हमारा हिडन फोल्डर था वो यहाँ से गायब हो गया, यानी कि वो दोबारा हिडन हो गया है। और इसे देखने के लिए हमें इस प्रोसेस को रिपीट करना पड़ेगा। मैं कंप्यूटर पे क्लिक करता हूँ, सी ड्राइव को क्लिक करता हूं तो यहाँ पे भी देखिए प्रोग्राम डेटा नाम का फोल्डर आपको अब दिखाई नहीं दे रहा है।
क्वेश्चन टाइम, चलिए आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने show hidden files and folders radio button को फोल्डर ऑप्शंस की किस टैब में सिलेक्ट किया था। आपकी ऑप्शंस हैं ए व्यू टैब या फिर बी जनरल टैब। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। लेटेस्ट और नए वीडियोस की इंफॉर्मेशन अपने मेल बॉक्स में पाने के लिए चैनल पे सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.